Alright, ladies and gentlemen, मेरा नाम है अर्पित पाठक, आप हैं outside Dalal Street और ये है Nifty Bank Nifty का पूरा Trade Setup. आइए चर्चा करते हैं सबसे पहले निफ्टी से। आज की कैंडल स्टिक पे नजर डालते हैं। आज फिर से निफ्टी ने नया लाइफ टाइम हाई बनाया, लेकिन आज जो अलग बात थी, बैंक निफ्टी ने लीडरशिप ली है बहुत दिन बाद और बैंक निफ्टी आउट परफॉर्म करते हुए नजर आया है निफ्टी को। खैर, लेकिन अगर आप सिर्फ लेवल्स के तौर पर देखोगे, निफ्टी अपने लाइफ टाइम हाई को लगातार बनाए जा रहा है, लेकिन बैंक निफ्टी अभी भी अपने लाइफ टाइम हाई से दूर है, तो उसकी चर्चा करेंगे। बड़े दिनों बाद आज बैंक निफ्टी ने लीडरशिप लेने की कोशिश की है। अगर आज हम निफ्टी के केस में आज के कैंडल स्टिक पे नजर डालते हैं तो आपको एक दो जी टाइप का फॉर्मेशन दिखेगा। बहुत ही स्मॉल बॉडी वाली कैंडल स्टिक है, लेकिन इसका सिग्निफिकेंस ये है कि निफ्टी लगातार बहुत दिनों से अपने चैनल के टॉप के ऊपर सस्टेन कर रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अच्छा, एक चीज हम लगातार देख रहे थे, इलेक्शन के नतीजों के बाद वॉल्यूम लगातार ड्रॉप हो रहे थे। आज पहला दिन है जहां पे वॉल्यूम थोड़े राइज किए हैं, तो ये अच्छी बात है। बेसिकली ट्रेडर्स मान के चल रहे हैं कि जब निफ्टी 23,500 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्षम रहा है, इसका मतलब है ब्रेकआउट है और यहां से फिर से थोड़ा सा ट्रेडर्स का इंटरेस्ट बढ़ते हुए नजर आ रहा है। अगेन, अगर आप निफ्टी के केस में लॉन्ग रनिंग चैनल की बात करोगे या अपर अपसाइड मूविंग वेज की बात करोगे, डेफिनेटली आपको देखने को मिला है कि निफ्टी इस पैरेलल चैनल के ऊपर लगातार सस्टेन कर रहा है और नया लाइफ टाइम हाई पर डेफिनेटली हमारे सामने नजर आ रहा है। आइए शॉर्टर टाइम फ्रेम पे चलते हैं। अगर हम निफ्टी के शॉर्टर टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं तो आपको एक चीज समझना है, अब जो आपकी चैनल की मिडिल है वो एज अ सपोर्ट बन के आएगी। अगर आप सपोर्ट की बात करो यहाँ से, तो निफ्टी में पहली सपोर्ट कहीं ना कहीं बाईस, सॉरी बाईस हजार की बात करो, तेईस हजार पांच सौ से लेके तेईस हजार चार सौ की रेंज में बहुत बहुत मजबूत सपोर्ट है। अगर आप इसको 450 भी कर दो ताकि रेंज नैरो हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। लगभग ये 23,500 से 23,450 की रेंज में पहली सपोर्ट निकल के आते हैं। उसके नीचे 23,250 से लेके 23,200 पे बहुत मजबूत सपोर्ट है। जब तक आप 23,200 के नीचे ट्रेड करना शुरू नहीं करते हो तब तक कोई चिंता नहीं है और आप बहुत ही मजबूत बुलिश ट्रेंड में कंटिन्यू करोगे। तो लेवल्स बहुत ही क्लियर है। आइए यहां से हम लोग चलते हैं निफ्टी की ऑप्शन चेन में। निफ्टी की ऑप्शन चेन में आज हमें देखने को मिला है बेयर्स अपनी पोजीशन को छोड़ के भागते हुए नजर आए, क्योंकि ऑब्वियसली ब्रेकआउट हुआ है और आज के मूवमेंट में आपको एक बड़ा कंट्रीब्यूशन देखने को मिला है शॉर्ट कवरिंग की वजह से। तो आप जो बेयर्स हैं जिन्होंने मंदी के पोजीशन बनाई थी उनको शुक्रिया कहिएगा। आइए बात करते हैं, अगर हम ऑप्शन चेन में जाएंगे तो बड़ी सपोर्ट आपको सबसे पहले 23,400 पे नजर आ रही है। 23,400 पे हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट है, लेकिन सबसे ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट 23,500 पर ऐड हुए हैं।
इसीलिए कह रहा हूं 23,450 एक स्वीट स्पॉट है जो कि as a good buying level निकल के आएगा। तो 23,500 से 23,450 सबसे पहली और मजबूत सपोर्ट निकल के आएगी। स्टॉप लॉस 400 के हल्का सा 20 पॉइंट नीचे 23,380 के आसपास का स्टॉप लॉस बन के आती है। ये डेफिनेटली एक मजबूत सपोर्ट है, जिस टाइप का बाजार में स्ट्रेंथ नजर आ रही है ये आपका होल्ड करेगा। उसके नीचे डेफिनेटली ये ऑप्शन चेन से नहीं निकल के आता है, बट 23,250, 23,200 बहुत ही मजबूत सपोर्ट है। इसको S2 कह लेते हैं। ओवरऑल पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ऊपर के साइड जाओगे क्योंकि आपने नया लाइफ टाइम हाई बना दिया और 23,500 की जो रेजिस्टेंस थी उसको ब्रेक कर दिया है, तो अगर आप मंदी के साइड देखोगे ना तो बहुत ज्यादा पोजीशन कहीं पे भी एड ऑन नहीं हुई है। अगर आप यहाँ पे जाके देखोगे तो 23,400 के आसपास आप देखोगे हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट है और हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुआ है। 24,000 की बात कर रहा हूँ, सॉरी 24,000 पे, जो कि इतना दूर है, तो आप 24,000 की बातें होने लगे तो ऑप्शन चेन ऊपर की रेजिस्टेंस देने में सक्षम नहीं है, लेकिन नीचे के सपोर्ट दे रहा है। और देखो जब बाजार आपका लाइफ टाइम हाई पे होता है ना, तो बाजार को ट्रेड करने का तरीका यही है कि ऊपर कहां तक जाएगा इसको पकड़ने की कोशिश मत करो, क्योंकि हमें नहीं पता जब बाजार लाइफ टाइम हाई पे होता है कहीं भी जा सकता है। और ऑब्वियसली आज निफ्टी अगर आपका 24,000 की बातें हो रही है तो वो 28,000, 30,000, 50,000 भी होगा, आज नहीं तो कल कभी ना कभी तो हो गई। तो ऊपर के साइड बाजार में ना फिलहाल क्योंकि आप लाइफ टाइम हाई पे हो, कोई रेजिस्टेंस क्लियर कट नहीं है। ऑब्वियसली टेक्निकल बात करोगे तो 23,600 के आसपास का एक रेजिस्टेंस अभी भी निकल के आती है, लेकिन कोई बहुत बड़ी रेजिस्टेंस नहीं है। तो तेजी के मार्केट में ट्रेड करने का तरीका यह है कि तेजी के साइड बने रहो, नीचे अपने सपोर्ट लेवल पे आता है तो बाय कर लो, बाय ऑन डिप्स पे आओ, और जब तक कोई क्रिटिकल लेवल ब्रेक नहीं होता तब तक आप टेंशन ही मत लो कि कहां तक जाएगा क्यों जाएगा, बने रहो बाजार के साथ। नदी बह रही है आप भी बहते रहो उसके साथ। अपने अगर आप सेफ रहना चाहते हो तो पोजीशन को हेज कर लो, या तो अपनी स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करते जाओ, बस ट्रेल करते रहो। तो क्या होगा अगर आपने 200-300 पॉइंट भी कैप्चर कर लिया, मोर देन इनफ है। तो ट्रेलिंग का यूज करो और ये मत पता करने की कोशिश करो बाजार कहां तक जाता है कहां तक नहीं जाता। यहाँ पे ऑप्शन चेन क्लियर कट दिखा रही है 24,000 के कॉन्ट्रैक्ट, इंटरेस्टिंग है। आइए पुट कॉल रेशियो की बात करते हैं। पुट कॉल रेशियो निफ्टी के केस में फिलहाल आपको देखने को मिला है 1.2, मजबूत है। कल के सत्र में आई मीन लास्ट जब हमने फ्राइडे को चर्चा की थी, पुट कॉल रेशियो 1.4 था। मैंने बोला था कि 1.4 है, एक डिप जरूर आ सकती है, उसको as a buying opportunity use करें। अभी मैं आपको स्ट्रेटजी के केस में भी उसकी बात करूंगा। एक डिप डेफिनेटली आपको मिली थी, जहां से खुला वहां से डिप मिली, फिर से आपको दो बार बेसिकली डिप मिली हायर पुट कॉल रेशियो की वजह से, फिर पुट कॉल रेशियो करेक्ट हो गया। अच्छा, कई लोग ऐसे मानते हैं कि पुट कॉल रेशियो अगर हैवी है तो वो शॉर्ट करने की कोशिश करता है, ऐसा नहीं है। पुट कॉल रेशियो अगर हैवी है और बाजार की ट्रेंड बुलिश है तो हैवी पुट कॉल रेशियो की वजह से जो डिप आती है ना वो टेम्परेरी होती है, तो वो बाइंग अपॉर्चुनिटी होती है, ना कि सेलिंग अपॉर्चुनिटी। सेल करोगे तो आप फंस जाओगे। ये चीज वैसे हम लास्ट टाइम भी चर्चा कर चुके थे। अच्छा, बाजार की ब्रेथ भी अच्छी है, तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कंसंट्रेटेड मूवमेंट देखने को मिल रहा है जैसे कि यूएस मार्केट में। हमारा मार्केट में overall mid cap small cap सारे ही सेक्टर अच्छे नजर आ रहे हैं। Nifty 50 के केस में अगर आप देखोगे 50 कंपनी में से 35 कंपनीज ऊपर थी और 15 कंपनी नीचे थी। अगर निफ्टी 500 की बात करोगे जो कि ब्रॉडर मार्केट है, वहां पे देखोगे दो शेयर जो नीचे गिर रहा था उसके सामने तीन शेयर बढ़ के आ रहे थे, जो कि काफी अच्छी बात है। वॉलेटिलिटी इंडेक्स को हम लोग एक बार फिर से देख लेते हैं। वॉलेटिलिटी इंडेक्स में हल्की फुल्की इंक्रीज देखने को मिली है, लगभग वन परसेंट के आसपास की इंक्रीज विक्स में देखने को मिली है, ट्वेल्व पॉइंट नाइन के आसपास है। कुछ भी नहीं है, बहुत ही अच्छे निचले लेवल पे आ चुका है। मिड कैप स्मॉल कैप को अगर हम एक बार देख लेते हैं, मिड कैप में 0.5% की तेजी है, स्मॉल कैप में वन परसेंट की तेजी है। तो mid small cap overall broader market सब कोई काफी अच्छा मजबूत नजर आ रहा है। आइए बैंक निफ्टी पे आते हैं। बैंक निफ्टी की अगर आप टेक्निकल एनालिसिस पे आओगे, बैंक निफ्टी में अगेन एक अच्छी ग्रीन कैंडल बुलिश कैंडल नजर आ रही है, इसका नाम देने का प्रयास नहीं करूंगा। अगेन आप देखोगे इलेक्शंस के बाद वॉल्यूम डिक्लाइनिंग थे, आज पहला दिन है जहां पे वॉल्यूम बढ़े, तो बैंक निफ्टी में भी क्लियर कट ब्रेकआउट आई है। हमने इसकी चर्चा की भी थी, जैसे ही पचास हजार एक सौ के ऊपर, पचास हजार एक सौ से दो सौ के ऊपर आप निकल जाते हो, पचास हजार दो सौ पे बार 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 बैंक निफ्टी ने रेजिस्टेंस ली थी। फाइनली आज जब निकला तो मैंने आपसे चर्चा की थी कि इसके बाद आपका पचास हजार पांच सौ छह सौ तक पूरा स्पेस खाली है और तुरंत ये दो सौ तीन सौ पॉइंट निकाल देगा, और आप देख सकते हो तुरंत दो सौ पॉइंट निकाल दी। और जो क्लोजिंग दी है ना बैंक निफ्टी में, बहुत अच्छी ब्रेकआउट वाली क्लोजिंग दी है। जैसे हम बात कर रहे थे निफ्टी में अपने जो चैनल है उसके टॉप पर बाजार रुक रहा है, मतलब सस्टेन करने में सक्सेसफुल रहा है। आप बैंक निफ्टी में देख सकते हो कि चैनल के मिडिल के ऊपर अभी सस्टेन करने में सक्सेसफुल है, चैनल के टॉप को अब अप्रोच करेगा बैंक निफ्टी। अच्छा, बैंक निफ्टी में एक और चीज देखो, बैंक निफ्टी जहां से बड़ी गिरावट आई थी इलेक्शंस के टाइम पे, बिल्कुल उन्हीं टॉप लेवल्स पे आके क्लोज हुआ है। यहां से अगर मूव करता है तो मैं कहता हूं कि यहां से हल्की फुल्की रेजिस्टेंस मेरे हिसाब से पचास हजार छह सौ पे रहेगी। एक बार पचास हजार छह सौ के ऊपर निकलता है ना तो फिर पचास हजार आठ सौ और इक्यावन हजार तक जा सकता है, जो कि बिल्कुल चैनल की टॉप है। तो इमीडिएट रेजिस्टेंस मुझे लगता है अभी भी पचास हजार छह सौ की है और एक ही बार टेस्ट हुई है, तो हो सकता है आप थोड़ा सा एक दो दिन रुकने का प्रयास करें या हल्की फुल्की डिप दे दे, वो बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। वैसे बड़े टारगेट की बात करोगे तो पचास हजार आठ सौ से इक्यावन हजार के जो चैनल का टॉप है, एक्चुअली में चैनल का टॉप क्योंकि अप साइड मूव है तो इक्यावन हजार एक सौ इक्यावन हजार दो सौ आ रहा है, तो फिफ्टी वन था, फिफ्टी वन थाउजेंड आप मान के चलो। बैंक निफ्टी के शॉर्टर टाइम फ्रेम में आओगे तो बिल्कुल सेम कहानी है, हम चर्चा कर चुके हैं। आइए बैंक निफ्टी की ऑप्शन चेन पे आते हैं।
बैंक निफ्टी की ऑप्शन चेन में भी आपको शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली है और बैंक निफ्टी में अब सपोर्ट ऊपर के साइड शिफ्ट हो गया है। जो सपोर्ट पहले आपका 49,600, 49,500 पे था, वो शिफ्ट हुआ 49,700, 7, 800 पे। अब वो शिफ्ट हो चुकी है 50,000 पे। 50,000 पे जबरदस्त बुलिश पोजीशन है, ये आपको बहुत अच्छे सपोर्ट जैसे काम करेगी। मजबूत सपोर्ट है बैंक निफ्टी में 50,000 का। रेजिस्टेंस की बात करोगे तो 51,000 आ रही है, लेकिन 50,500 से अभी भी मंदी के कॉन्ट्रैक्ट गए नहीं है। तो जैसा मैं कह रहा हूं ना, 50,600 का रेजिस्टेंस अभी भी इंटैक्ट है, उसको ब्रेक मत मानो। जहां पर है वो रेजिस्टेंस का ही लेवल है फिलहाल, उसके ऊपर निकलता है तो फिर हम 50,800 और 51,000 के लेवल की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन ये रेजिस्टेंस 50,500 से 50,600 की अभी भी इंटैक्ट है। उसके बाद 51,000 के आसपास की बड़ी रेजिस्टेंस आती है, क्लियर कट है। Put call ratio bank Nifty के केस में बात करोगे तो यहाँ पे भी 1.23 है, जो कि बिल्कुल कंफर्टेबल है, बुलिश है, ओवरबॉट नहीं है, तो इसकी चिंता मत करो। बैंक निफ्टी में आज आपको बड़ी ही मजबूती देखने को मिली है। 12 में से आज 11 शेयर्स ऊपर थे और सिर्फ और सिर्फ एक ही शेयर नीचे था। I think, अ, सरकारी बैंकों में हमारा पंजाब नेशनल बैंक नीचे था। सरकारी बैंकों की चली भी है तो सरकारी बैंक में अगर आप देखोगे 0.25% की तेजी है, तो अंडर परफॉर्म किया है आज आपके प्राइवेट बैंक लगभग लीडरशिप पोजीशन में रहे हैं। तो ओवरऑल आइए सीधे सीधे सारे डेटा देखने के बाद स्ट्रेटजी की बात करते हैं। और मैं आपको क्लियर कट बोलता हूँ, स्ट्रेटजी में कोई भी बदलाव नहीं है। ये हमारा लास्ट टाइम का है, अभी मैंने कुछ भी चेंज नहीं किया है। लास्ट टाइम का जो 18 तारीख की आज की स्ट्रेटजी थी बिल्कुल वही है, बस ऊपर चेंज किया और लेवल्स चेंज कर दिए हैं। आप देखोगे अंदर कुछ भी चेंज नहीं है। मैंने चेंज इसलिए नहीं किया है क्योंकि दोस्तों स्ट्रेटजी में कोई भी बदलाव नहीं है। बाय ऑन डिप्स हमने कहा था वही स्ट्रेटजी चल रही है, अभी भी चल रही है। बुल कॉल स्प्रेड हमने बनाने की बात की थी, तो बुल कॉल स्प्रेड अगर आपने बनाई थी बहुत ही सेफ तरह से आप ट्रेड कर पाए इस तेजी में। और इससे एक और फायदा हुआ, जो 3 दिन का डीके था उससे आप बहुत हद तक बच के हो गए। तो bull call spread was a good strategy, live stream में भी हम चर्चा कर रहे थे। यही स्ट्रेटजी अभी भी कंटिन्यू करेंगे। नीचे आता है बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी अभी भी चलेगी। लेवल्स बात कर लेते हैं, लेवल्स हम वैसे भी कर चुके हैं। निफ्टी के केस में अब पहली सपोर्ट 23,500 से 23,450 के आसपास की मजबूत सपोर्ट है, ये वर्क कर जाएगी। उसके नीचे अगर आप बात करोगे, देखो नंबर्स भी चेंज नहीं किए, तो ये लेवल S2 है, वो S3 है, वो S4 है, तो आप समझ सकते हो। सारे लेवल्स मैंने किसी भी डिलीट नहीं किए हैं ताकि हमारे पास एक ओवरऑल लेवल्स की एक लिस्ट आ जाए। नीचे 23,300, 23,200 बहुत मजबूत सपोर्ट है, ये तो डेफिनेटली पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए। उसके नीचे के सपोर्ट्स की बात ही नहीं करेंगे क्योंकि निफ्टी बहुत ऊपर निकल चुका है। ये हम लोग पहले से लिख के रखे हैं, इसलिए मैंने उसको डिलीट नहीं किया है और डिलीट करूंगा मैं नहीं, रहेगा तो ठीक रहेगा।
तो पहली सपोर्ट आप ध्यान रखो तेईस हजार चार सौ पचास के आसपास एक मजबूत सपोर्ट एग्जिस्ट करती है। बैंक निफ्टी के बारे में बात करोगे, बैंक निफ्टी में हमने बात की थी, पहली रेजिस्टेंस पचास हजार दो सौ, दो सौ पचास है। अगर ये ब्रेक होता है तो पाँच सौ छह, पाँच सौ साठ पे जाके कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस है। अब आप देखोगे ये रेजिस्टेंस अभी भी इंटैक्ट है, यही रेजिस्टेंस अभी भी है। इसके ऊपर निकलता है तो पचास हजार आठ सौ इक्यावन हजार की बात करेंगे, लेकिन अभी मैं नहीं करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे नहीं, जब ब्रेक हो जाएगा तब देखेंगे। नीचे के साइड अगर आप सपोर्ट की बात करोगे निफ-, बैंक निफ्टी के केस में, तो सपोर्ट शिफ्ट हो चुका है, ठीक है। ये तो पहले का लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ से एक बार सपोर्ट शिफ्ट कर लेता हूँ, इसको एस वन लिख देता हूँ, ठीक है। ये सपोर्ट मैं आपको कह रहा हूँ लगभग पचास हजार से लेके पचास हजार एक सौ के आसपास ये बेस ऊपर के साइड शिफ्ट हो चुकी है। तो पचास हजार, इनफैक्ट दो सौ भी है पचास हजार दो सौ की तरफ, लेकिन क्योंकि ऑप्शन चेन में हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्ट पचास हजार पे है तो मैं पचास हजार को उसमें इंक्लूड करना चाहता हूं। तो ये ध्यान रखिएगा, ये पहली सपोर्ट है। तो दो सौ को निकालने में हमें जितना टाइम लगा ना, अब वो पचास हजार दो सौ एज आपकी सपोर्ट निकल के आएगी। तो प्रॉपरली अगर मैं यहाँ पे लिखूं तो मुझे पचास हजार दो सौ को भी इंक्लूड करना चाहिए, तो ध्यान रखना ये पहली सपोर्ट आपकी निकल के आएगी। उम्मीद करता हूं ये एनालिसिस आपको पसंद आई है। अगर ऐसा है तो उसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। स्ट्रेटजी अभी भी सेम है, बाय ऑन डिप्स कंटिन्यू करते रह सकते हैं। Thank you so much, I will see you again tomorrow.